सो वेल फ्रेंड्स, अभी हम जा रहे हैं bokar monastery की तरफ। यहाँ पे आप देखते हैं ऊपर वो रहा मोनेस्ट्री, और ये mirik का मेन रोड है, यहाँ आप देख सकते हैं ये जाती है सिलीगुड़ी की तरफ इस तरफ, और यहाँ से mirik लेक और मेन टाउन। तो आपको यहाँ से जो जगजीत होटल है, यहाँ से इस रास्ते से आपको जाना पड़ेगा ऊपर की तरफ। तो चलिए चलते हैं।
वेल गाइस, आप देख सकते हैं यहाँ पे लेक का जो व्यू है वो पहाड़ के ऊपर से दिख रहा है हमें साफ, और काफ़ी अच्छा नज़ारा है यहाँ से। वो दूर दिख रहा है mirik लेक, लेकिन आज कंचनजंगा रेंज नहीं दिख रहा है। इस तरफ आपको दिख जाती है कंचनजंगा रेंज जब फॉग नहीं होता है तो।
तो चलिए आगे बढ़ते हैं।
यहाँ पे एक गेट है, ये है क्या? नहीं, ये तो कोई रिट्रीट सेंटर लग रहा है। हाँ शायद आगे ही है, चलो देखते हैं। वेल फ्रेंड्स, तो हम आ गए हैं bokar monastery. तो चलिए अब अंदर चल के देखते हैं।
वेल गाइस, तो ये रहा मोनेस्ट्री। शायद मेन बिल्डिंग बंद है अभी। जी हाँ, देख सकते हैं मेन बिल्डिंग बंद है, सिर्फ कंपाउंड तक आ सकते हैं आप अभी। और यहाँ पे आप देखते हैं काफ़ी सारे टूरिस्ट हैं, फोटोज़ वगैरह ले रहे हैं।
और यहाँ पे एक छोटे से लामा है, काफ़ी क्यूट है, और ये जगह भी काफ़ी खूबसूरत है और साफ़ सुथरा है। नाइस।
तो वेल गाइस, आप देख सकते हैं हम यहाँ पे bokar monastery पे खड़े हैं। तो जगह काफ़ी अच्छा है, लेकिन आज पच्चीस दिसंबर है इसीलिए क्राउड थोड़ा ज़्यादा है। और ये रहा मोनेस्ट्री, मैंने आप लोग को ऑलरेडी दिखा दिया है कुछ जगह। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो आग जलाने की जगह है, और यहाँ पे जो मॉन्क्स है उन लोगों का रहने का जगह है सामने।
तो चलिए यहाँ पे थोड़ा और घूम लेते हैं और कुछ और तस्वीरें लेते हैं इस जगह की।
वेल गाइस, तो अभी हमारा वक्त ख़त्म हो गया है यहाँ पे, तो निकलते हैं यहाँ से और यहाँ से हम जाएंगे don bosco church, जो यहाँ से लगभग दस मिनट की दूरी पर है, वॉकिंग डिस्टेंस। तो चलिए। वेल गाइस, इस तरफ है मोनेस्ट्री और यहाँ से हम नीचे से आए थे और अभी जाना पड़ेगा इस तरफ। यहाँ पे आप देख लीजिए जो लैंड मार्किंग्स है, तो आपको आसानी होगी। और यहाँ से हम डायरेक्ट don bosco church जा रहे हैं क्योंकि वो भी पहाड़ की ऊंचाई पर है और ये जगह भी काफ़ी ऊंची है, तो हमें वापस नीचे जाके ऊपर नहीं आना पड़ेगा। क्लाइंब काफ़ी स्टीप था। और यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी सुंदर जो बांस के पेड़ है और ये जो फिशिंग रॉड बनाते हैं लोकल, उसमें यूज़ की जाती है। ये सब यहाँ पे उगते हैं, काफ़ी सुंदर है। और ये जगह मुझे अच्छा लग रहा है क्योंकि काफ़ी शांत है। यहाँ पे एक डॉगी है, हेलो। ये जगह मुझे अच्छा लगा बाकी mirik से क्योंकि यहाँ पे एकदम भीड़ नहीं है। देखते हैं हम चार लोग ही हैं बस, और कोई नहीं है। और ये डॉगी भी है। This is the kind of place I like, काफ़ी सुनसान शांत।
और यहाँ के जो मकान होते हैं, जो घर होता है, जैसे कि ये वाला, बहुत ही अच्छा होता है, बहुत ही सुंदर होता है देखने में।
वेल गाइस, इस जगह से आपको जाना होगा इस तरफ।
तो ये जो सड़कें हैं, जो गलियां हैं, एक्चुअली शहर के आउटस्कर्ट्स में है और काफ़ी सुंदर है ये नेबरहुड और छोटे छोटे घर होते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है देखने में।
यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी सुंदर एक हाउस है।
और जैसा कि मैं पहले कह रहा था, ये जो छोटे छोटे घर होते हैं इन नेबरहुड्स में, ये लोग अच्छी तरह से सजाते हैं और इन गलियों से गुजरने पे आपको एक लाइवली सा फीलिंग होता है जो कि बहुत ही अच्छा है।
लगता है मेरे ख्याल से यही होगा, पूछो ज़रा उनसे, अंकल से पूछो ना, यही है। Okay thank you. हाँ लगता तो यही है। तो गाइस I guess finally हम पहुंच गए हैं यहाँ पे don bosco church के पास। तो चलिए देखते हैं आसपास घूम के क्या है, इस तरह देखते हैं। चलिए।
इस तरफ स्कूल है शायद। वेल गाइस, आप देख सकते हैं हम पहुंच गए हैं फाइनली don bosco church, और ये है चर्च का एंट्रेंस। यहाँ पे आप देख सकते हैं रेसिडेंशियल एरिया, शायद चर्च के फादर जो हैं उन लोगों के लिए है, प्राइवेट एरिया। आज ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर के लिए इन लोगों ने डेकोरेट किया है अंदर। चलिए देखते हैं। तो चलिए ऊपर चलते हैं। क्या बात है यार, आज चर्च बंद क्यों है? आज तो खुला होना चाहिए, आज क्रिसमस है। लेकिन आज भी यहाँ पे लगता है ताला लगा हुआ है। जी हाँ, एटलीस्ट क्रिसमस के दिन तो खोलना चाहिए। चलिए क्या करें, फ़ोटो ही लेते हैं यहाँ से। सो गाइस, अभी हम वापस जा रहे हैं टाउन की तरफ। यहाँ पे चर्च हमें खुला नहीं मिला तो हम इस रास्ते से आए हैं। चर्च के नीचे यहाँ पे एक हनुमान जी का मंदिर है और यहाँ से हमें जाना पड़ेगा इस तरफ। और गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं डॉन बॉस्को स्कूल, और यहाँ पे कुछ बच्चे खेल रहे हैं रास्ते पर। आज छुट्टी का दिन है।
और ये रहा स्कूल।
हमें हैरानी है कि आज यहाँ पे चर्च हमें खुला नहीं मिला, स्कूल बंद है वो तो ठीक है। खैर चलिए चलते हैं टाउन की तरफ और कुछ खाना वाना वगैरह खाते हैं, बहुत भूख लगी है।
चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ से कुछ दिखता है कि नहीं नीचे का।
এই যে অরেঞ্জ
सर।
কই রে?